नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है peepoye में। आज इस वीडियो में क्योंकि इलेक्शंस आ रहे हैं, फिर से electoral bond scam के बारे में बात करेंगे। Electoral bonds का डेटा एसबीआई ने दे दिया supreme court की डांट सुनने के बाद। बच्चा होमवर्क कर लाया है, पर अभी भी होमवर्क में कुछ चोरी करी है, पूरा डेटा अभी भी नहीं आया है। वो सीक्रेट नंबर जो दो कड़ियों को जोड़ता है, जो ब्रिज है political parties के बीच में और फंडिंग अमाउंट के बीच में, डोनर के बीच में, वो अभी भी एस्टैब्लिश नहीं हुआ है। दो डेटा शेयर हुए हैं जो कि वेबसाइट पे लिंक डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। एक डेटा में डोनर्स का नाम है, साथ में डेट है, साथ में डिनोमिनेशन है, कितने अमाउंट की डोनेशन दी गई। दूसरे डेटा में पॉलिटिकल पार्टी का नाम है, डेट है जब उन्होंने इलेक्टोरल बॉन्ड कैश किया। सबसे ज्यादा बड़ी पार्टी चंदे वाली वो पाई गई है बीजेपी। मैं एक भारतीय नागरिक हूं, मेरा काम किसी भी पार्टी का साथ देना नहीं है, पर जो भी ट्रेंड में है उसको डिकोड करके सोसाइटी में अवेयरनेस लाना मेरा काम है। और electoral bonds के मामले में supreme court की जो पूरी डांट है, जो एसबीआई को पढ़ रही है बार बार, supreme court ने जो बताया कि ये बॉन्ड्स अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं, उसके बाद उनको बोला कि बताइए, पब्लिक को जानने का हक है इलेक्शन से पहले कि ये बॉन्ड्स किस पार्टी ने दिए हैं और किसको दिए हैं।
Now, if you see the directions which we have issued at page 76, we have not told you to do the matching exercise.
My lord.
We have asked you for a plain disclosure. Therefore, the ground on which you seek an extension of time to make the disclosure does not accord with the directions in the judgment at all. The judgment doesn't tell you to do that exercise.
No, my lord, I'll tell you, I'll tell my lord what.
नाना करके एसबीआई डेटा दे बैठा, पूरा नहीं दिया, उसकी आने की देर है, पर इस डेटा से भी बहुत कुछ पता चल रहा है। पहला ये कि बिल्कुल अनफेयर है, क्योंकि जब एक पॉलिटिकल पार्टी को 6000 करोड़ से भी ज्यादा डोनेशन मिलती है और बाकी सब पार्टियां मिलके भी उनको इतनी डोनेशन नहीं मिलती, सो ये सीधा इलेक्शन टिल्टेड हो जाता है एक पॉलिटिकल पार्टी के फेवर में, जिसकी आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत है, जो अपने मार्केटिंग कैंपेन्स में ढेरों बजट यूज करके इंप्रेशन अपनी तरफ कर सकती है और इलेक्शन में बहुत कुछ ऐसा कर सकती है पैसों के बदले जो उसको अनड्यू एडवांटेज देता है। और मुझे लगता है कि ऐसा होता है तो इलेक्शन फेयर कैसे होंगे। मुझे ये भी लगता है कि ये जो इलेक्शंस हैं, ये जो चंदा है, इसकी कोई ना कोई कैप होनी चाहिए थी, जो कि नहीं है। एक पॉलिटिकल पार्टी कितना फंड ले सकती है? अरे कैप होती तो तब भी समझ में आता, पर इसकी तो कोई कैप ही नहीं, किसी की तो कोई सीमा ही नहीं है, जिससे अनड्यू एडवांटेज मिल रहा है, जो कि बिल्कुल इन इलेक्शंस के लिए फेयर नहीं है। And that is from a citizen perspective, that is from voter perspective. और अगर आपको करियर भी शुरू करना है एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट तो कहीं स्टैंड ही नहीं करेंगे। तो again politics as a career option भी प्रॉब्ली खत्म हो गया उन लोगों के लिए जो इंडिपेंडेंटली कुछ करना चाहते हैं। पर ये तो तब भी छोटे मुद्दे हैं। मुझे ये समझ नहीं आ रहा है एसबीआई ये जो होमवर्क में बार बार चोरी क्यों कर रहा है, ये सीक्रेट नंबर अभी तक क्यों नहीं दिया? जब ये सीक्रेट नंबर बॉन्ड्स पे लिखा हुआ है, ultraviolet rays से ये सामने नजर आ जाता है और ये डिजिटली कैप्चर्ड है, तो इतनी देर क्यों लग रही है? supreme court को बार बार याद दिलाने की क्यों जरूरत पड़ रही है एसबीआई को कि आपने ये डेटा मिस किया, आपने वो डेटा मिस किया। पर एनीवेज जब वो डेटा आएगा तो और चीजें साफ होंगी, क्योंकि तब पता चल जाएगा जितना भी अमाउंट है एग्जैक्टली किस फर्म ने या किस इंडिविजुअल ने किस पॉलिटिकल पार्टी को दिया है। और वो जब आएगा डेटा तो उसकी बात करेंगे, पर अभी जितना डेटा उससे भी दो चीजें बहुत साफ हो जाती हैं कि ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड का पूरा स्कीम था ये भ्रष्टाचार को बहुत ज्यादा बढ़ा रहा है, क्योंकि कुछ ऐसे डेटा और ऐसे फैक्ट सामने आ रहे हैं जिनको लिंक किया जाए तो आप देख सकते हैं कैसे भ्रष्टाचार और काला धन बढ़ सकता है। मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देता हूं। और बात करें भ्रष्टाचार की तो एक चीज साफ है, बहुत सारी ऐसी कंपनी है जिनकी औकात से बाहर उन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज को फंड किया, आमदनी अट्ठन्नी और फंड दे रहे हैं हजारों का। ये नाम आपको बता रहे हैं चीख चीख के कि प्रॉफिट कुछ नहीं है पर फंड हजारों करोड़ों का। ये कैसे पॉसिबल है? एक बैलेंस शीट में पैसा आता है और वो सीधा चंदे में चला जाता है। कई बार अमित शाह ने बोला है कि ये electoral bond scheme अगर खत्म कर दी गई तो काला धन प्रमोट होगा, पर ये जो धन है ये काला नहीं है तो कैसा है? मदन लाल लिमिटेड चौंकाने वाला अस्सी करोड़ के उन्होंने बॉन्ड्स खरीदे, इतना चंदा, प्रॉफिट कुछ नहीं पर चंदा देने के लिए आपके पास पैसा कहां से है? फ्यूचर गेमिंग 200 करोड़ के प्रॉफिट के बाद 1400 करोड़ तक का चंदा, वाह। ऐसे बहुत सारे नाम अभी आते रहेंगे और आपको पता चलता रहेगा कि कैसे आपके पीछे से भ्रष्टाचार हो रहा है और हम बस सोशल मीडिया पे ये ठीक वो ठीक, ये मिनिस्टर अच्छा वो मिनिस्टर अच्छा, मैं इसका फैन मैं उसका फैन करने में ही लगे हैं। एक और चीज Corruption और भ्रष्टाचार को चीख पुकार के बता रहा है आप सबको कि भ्रष्टाचार हो रहा है आपकी आंखों के नीचे से। और आप देखें कुछ ईडी के छापे कुछ companies पे और उनके लिंक्स देखें, फिर उनकी टाइमलाइन को देखें तो देखें कि वो electoral bonds का टाइम पीरियड कहीं ना कहीं उसके आगे पीछे का ही है। आपकी स्क्रीन पे अब कुछ ऐसी companies हैं जहां पे छापा पड़ा और तुरंत बाद ही चंदा दिया गया। अब ये नहीं पता चला किस पॉलिटिकल पार्टी को, वो अभी आएगा डेटा, पर चंदा दिया गया, जो कि अगेन भ्रष्टाचार को दर्शा रहा है, उसकी तरफ हिंट कर रहा है। और फिर निर्मला सीतारमन जी कहती हैं कि ईडी का कोई कनेक्शन नहीं है, ईडी के एक्शंस का कोई कनेक्शन नहीं है electoral bonds से। फिर ये क्या है? ये बात प्रूव नहीं हुई है, वो डेटा आने के बाद प्रूव हो जाएगी और वही supreme court मांग कर रहा है जिसको एसबीआई बताने में बहुत डिले कर रहा है। पर कब तक छुपाओगे, क्योंकि अब तो कुछ नहीं छुपेगा, एटलीस्ट इस प्लेटफॉर्म पे तो कुछ भी नहीं छुपेगा। और आपको जानने का हक है सारांश में, तो आज आप ये जान लीजिए कि आपको अवेयर रहने की बहुत जरूरत है। इलेक्शन में वोट देना, पर सोशल मीडिया के मार्केटिंग गिमिक्स में आके नहीं, रिस्पॉन्सिबल होके ये देख के कि काम कौन कर रहा है। बस किसी के फैन हो जाके आप ये डिसीजन ना लें। आपके पास एक डेमोक्रेटिक पावर है, उसको किसी भी मार्केटिंग कैंपेन के चलते इन्फ्लुएंस ना होने दें। मैं वेट कर रहा हूं एसबीआई का सीक्रेट नंबर के ब्रिज का, जब ये साफ हो जाएगा किस पॉलिटिकल पार्टी को किस कंपनी ने पैसे दिए हैं। जब वो साफ हो जाएगा तो मैं फिर से एक और वीडियो बना के उसके बारे में डिस्कस जरूर करूंगा, बिकॉज आपको जरूरत है सोशली अवेयर रहने की। और आपको इस सीरीज में आगे वीडियोस देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपनी प्रतिक्रिया जरूर देना कि आपको क्या लग रहा है, ऐसा क्यों हो पा रहा है। मैं हूं आकाश, आप देख रहे हैं peepoye अरब, कुछ नहीं छुपेगा।